हेलो फ्रेंड्स वेल्गम बैक टू निव वीडियो आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप खुछ से अटोमेटिक निव्ज वेबसाइड कैसे बनाये पाएंगे एक बार बनाना है एक बार सारा सेट अप करना है और आपके वेबसाइड पे हमेशा लाइब टाइम अटोमेटिक पोस्त पब्लिष होता रहेगा सिर्फ आपको एक बाड सुरू से अंतक शारे बताओं आप इस वीडियो को अंतक जरूरू देखियेगा और साथ मैं इसमें यूज वेबसाइट बनाने के लिए किसी भी टाइब का वेबसाइट बनाने के लिए सबसे पहले अपने को डॉमेंड की जरूरत परती है डॉमेंड नेम यानी फिलिपका.com गूगल.com या अमेजन.in या फिलिपका जो भी है जैसे के दोस्ता आप यहां पर देख पर हैं होस या जो मेंड ओडरते हैं पर दोस्ता आएं इसमा सरी ने फाइन आप ऊस्टिंग ही और यहां से आप उस्टिंग आई कर पाएंगे यहां पर जो चैं MR जो पाइलेट्न घ्राइट 5.6 रोगों. लेकिन दोस्त अगर आप इंवेस्मेंट नहीं करने लाइक हैं तो दोस्त आपको मैं फ्री वेब होस्टिंग भी बताऊंगा दोस्त आप इस वीडियो को आं तक बने रही है अब यहां पर नीचे में आएगा दोस्त आप देख रहा है कि आप 59 और उस्ते पर अपको एक वेब्साइट आप वह सकते हैं और यहां यहां पर आपको 100 website यहां पर होस्ट कर पाएंगे माल लिए कि अभी आपने एक website बनाया और दो-तीन मैंने बाद आपने फिर से एक-दो website बनाया तो उस website के लिए आपको अलग से सब्सक्राइब करेंगे तो साथ में आपको डोमेन ने मिल जाएगा कोई भी आप एक टूकाट करते हैं आप जब भी और यहां पर जो भी प्राइस होगा उसमें भी दोस्त में आपको 20% कम करा दूँगा तो उसके लिए दोस्त आपको कुछ करने की ज़रूत नहीं है सिर्फ वीडियो के description या वीडियो के comment box में में एक link दे दूँगा उस link पर आपको क्लिक करके यहां पर आजाना है तो उसमें additional 20% का आपको discount हो जाएगा तो आपको जो भी amount होगा उसमें 20% का कम हो जाएगा अब यहां पर जैसे add to card करेंगे तो दोस्त आप यहां पर देख जो कि आपको 20% का additional छूट मिल जाएगा discount मिल जाएगा जो कि आपको मालेजे के आपको 177 रुप्य डिसकाउंट हो जाएगा साथ जर के अंदर ही आपका hosting हो जाएगा और 48 महिने के लिए चार साल के लिए अगर मालेजे कि आपका budget काम है तो दोस्त आप यहां पर 12 महिने के लिए hosting ले लिजिए जो कि आपको बहुत ही कम price में आपको 12 महिने के लिए भी hosting आप मिल जाएगा यहां पर टोटल प्राइस हो रहा है अगर आप लिंक पर क्लिक कर आ रहा है तो इसमें भी 20% का अपको एडिशनल छूट मिलेगा डिसकाउंट आपको मिलेगा जो कि आपको 25 रुपर में एक साल के लिए आपको hosting मिल जाएगा इसमें आप 100 website होस्ट कर पाएंगे आपका यह भी budget नहीं है तो दोस्त आ अब यह भी जो hosting है प्रोर होस्टिंग यहां पर इसका आप रेटिंग देखेंगे बहुत ही आच्छा करसा है इसका रेटिंग हम आपको दिखाते है जो कि आपको फृटिंग मिलने वाला जो दोस्त आप देख सकते हैं free wordpress hosting और यहां पर निचे आने बाद दोस्त आप यहां पर देखेंगे तो यहां पर इनका जो supporting ओबर 100000 प्लस certified यहां पर business यहां पर लिस्टड है अब थोर से निचे आने बाद दोस्त आप यहां पर देखेंगे कि free web hosting जो मिलेगा आपको एक website के लिए मिलेगा आप एक website यहां पर होस्ट कर पाएंगे और यहां पर 10x faster यहां पर जो भी आपको optimize यहां पर मिलने वाला है free hosting में भी दोस्त यहां पर SSD आपको storage मिल जाएगा साथ में 30 जी bandwidth आपको मिल जाएगा यहां पर माहा लिजे कि अगर आप free में आपका budget नहीं है तो दोस्त आप यहां पर free hosting लेकि आप अपना WordPress पर website फ्री में auto blogging शुरू कर सकते है auto news का website शुरू कर सकते है free hosting domain सिर्फ आपको buy करना होगा या तो आप domain भी फ्री में यहां से ले सकते हैं और आपका जो यहां पर plugin यूज होने वाला है वह भी मैं आपको दोस्त बताऊंगा कि फ्री में कहां से मिलेगा यहां से दोस्त इस website से आप फ्री होस्टिंग ले सकते हैं प्लस आपको यहां पर सबसे बड़ी बात है कि आपको lifetime के लिए फ्री होस्टिंग मिलने वाला है अगर आपका budget है तो दोस्त आप यहां से भी आगे चल कि इनका प्लान अपडेट करके आप यहां पर यहां पर ल अब यहां पर इसका dashboard कुछी तरह से होगा अब आपको यहां पर आपना domain connect करना है और यहां पर आपको यहां पर आपको यहां पर इस टॉल कर लेका है तो यहां पर साइड का टाइटल डाल देता हूं उसके बाद आपका email आईडी जो एड्मिनिस्ट्रेटर का email यहां उसक ि तो वी स्थमृत भूलाадцटी शर्कषाइल वह संटीक के अधीस को सшь सुन ऑप दौस्थट सब्सक्राइं एक डारेक्टे को के डिए और यहाँ उस्टौल पर चाहल गया आठीग करना एक है जो यह user id create किया था और जो आपने password create किया था उस user id password उसके वो use करके आप अपने main जो आपका domain अगा उसको आप login कर पाएंगे अपने admin access को access कर पाएंगे तो यहाँ पे जो hostinger का hosting आना इस पर आपको सिर्फ admin panel पर click करते हैं यह आपके website का admin panel होता है वो यहाँ पर redirect होके login हो जा करता है आपके case में अगर नहीं है तो दोस्त में आपको बता जाता हूं कि मालेजे कि हम लोगों का main domain है यह वाला है मैं यहाँ पर auto redirect होके login हो रहा है ऐसे मैं आपको private type पर आपको बता जाता हो कि कैसा login करेंगा तो यहाँ पर new type मैंने click किया और जो मेरा domain है मैंने यहाँ प आपको हमें मालेजे कि admin panel में हमें जाना है हमें बैकेंड में जाना है तो इसको इसको लिए हम लोग यहाँ पर slash type करेंगे wp-admin यहाँ पर type करेंगे कुछ इस तरह से type करेंगे और enter पर click कर देंगे तो इससे क्या होगा कि यहाँ पर इस तरह का option आजाएगा अब हमने password create किए था उस password को यहाँ पर हम डालेंगे और इहां से अपने WordPress Admin Panel को login कर पाएंगे यहाँ पर हमने Log Inулifa कर दिया है तो अपना admin panel ह bleeding कर दिया है तो दोस्त आउप देख पार है इस तरह से login हो चुका है लेकिन मैंने वहाँ पर models you can लोग तरह से ऍसको क्या यहां से क्लोज करता हूं आक बताने के लिए सब्सक्राइद के ऊपर नए थीम को इसटॉल कर पायेंगे और आपके लिए नया वेबसाइड बन जाएगा करना है और यहां पर जो भी टाइग लाइन डाल दीजिए उसके बाद यहां पर आपका URL आ जाएगा और आपका email आडिया आजएगा तो कुछ इस तरह से आपको यहां पर पैनल आजाएगा अगर आप ब्लोग साइट बना रहें तो आपको इतना ही सेटिंग करना है और आपको नीचे आना है यहां पर आपना date format यहां पर देख लेंगे और time format कुछ इस तरह से अगर आपको changes करना हो तो कर सकते हैं उसके बाद यहां पर save changes क्लिक कर दीजिए आपको इतना है करना है उ आपना पोस्ट करेंगे तो इस तरह से अपना link बनेगा यहां पर आएगा और इसके बाद एक 24 पचीस आपना पोस्ट का नेम हो अपने डोमेंड के बाद अपना website करना बाद जो भी पोस्ट का टाइटल हो उस तरह से यहां पर लिंक आए जैसे कि किसी पोस्ट को हम यहां दिखा है तो इस तरह से पोफ्ट को अपने बनेगा है पर इस तरह से यह यह बदों यह आप पहले से आपता है सब्सक्राइब पता है तो दोस्त अपने में कहीं यह ना involving Stop करके आगे बढ़ सकते हैं आगर आपको नहीं पता है तो दोस्त आप इस वीडियो को कंटीनिव देखते रही है चलिए दोस्त अब यहतना मेरा काम हो गया मैं अपने इस करेंगे तो आपना अपना आ जाएगा कि हम लोग का कैसे देगे अगर आप व्लोग का कोई वीडियो देखेंगे तो तो सतिस को सुहागा आपने वीडियो देखा होगा उसमें ताजा टाइम का उनका एक ब्लोग साइड है निव साइड है तो उसके तरह हम लोग बनाने के आपके कोसिस करेंगा और उसका से हम लोक वैसे हम लोग देंगे आपे होगे दोस司त छut adequately और आगे बरते हैं तो यहाँ पर हमें एक ठीम करना पढ़ींगा तो हम यहाँ पर पर हमें इस्टार का इंटरफेस आएगा तो यहाँ पर हम इस्टॉल करना होगा यहाँ अगर यह यह और यह आपको यह बहुत इस पॉपलर त्हीम करने के बाद यहां पर लोग इसको डूस्ट एक्टिबेट पर कर देंगे यहां पर दोस्त जो थिम है यहां पर चाहे तो इसका जो इस्टार्ट टैंपलेट है तो आप यहां पर इस ट्रॉल करके अपने यॉपिसाइट का लूप बहुत ही असान होगा लेकिन दोस्त हम लोग यहां पर इनका template यूज नहीं करने वाले तो इसलिए यहां पर इनका starter template है इसको install नहीं करेंगे तो अपने homepage को यहां पर refresh करके देखेंगे कि अपने homepage का look है को इसमें changes होगा की नहीं हुआ तब हम लोग इसको design करने वाले कस्टमाइज करने वाले यहां पर सिर्फ मैंने दोस्त अभी थीम इस्टॉल की है अब यहां पर हमें प्लगिन वाले सेक्शन पर आना है और यहां पर add new plugin पर क्लिक कर देना है यहां पर हम जो प्लगिन आपको बताएंगे उस प्लगिन को अपने को install करना है यहां पर हम जिस प्लगिन का जीक्र करने वाले हैं सबसे पहला जो प्लगिन होगा आपने को यहां पर आस्ट्रा कहीं एक plugin हमें यूज करना पड़ेगा जिसका नाम है अस्ट्रा प्रोएडण तो अगर हम गूगल पर सर्च करेंगे यहां प अगर आपके पास पैसे है तो आप यहां से investment करके आप यहां से genuine चीज यहां से buy कर सकते हैं अगर आपके पास नहीं है तो दोस्त आपको क्या करना है कि यहां पर theme raja के website पर आएंगे तो यहां पर भी आपको जो चीज मिलता है genuine ही मिलता है नहीं होता है कि यहां पर आपको डीपीः चैट पर ही बनी यहां पर दोस्त अम लोग सर्ट करेंगे लगा पैसे लग पर इंट आप आजirement यहां पर जो आपको यह प्लग इन मिलेगा यहां पर आपको यहां से नहीं आपको पास नहीं है तो दोस्त उसका भी समधान में करने वाला हूं अब आगे बड़ते हैं आपने टौपिक आते हैं और यहां पर आपको बदाते हैं कि अपलोड प्लम मैं पर इसे जो प्लग इन में आपको दे इसके लिए तो आपको क्या करना हो को आपको टेलिगराम चैनल जॉइन करना हो जो कि कमेंट लिए G आप वहां से गीन को डाउनलट कर लीजिए आप आस्त्रेयाइं बश्राइब आपको क्लिक करना है राइटक्लीक lip आना है और यहां पर च्टरैक्ट फाइल पर क्लिक कर दिना है अगर पूरा वींदिडियो देखेंगे तो आपको सिख़्ड पकडिए रिगाएब गड़न Di wohोगा शेन चलगा यहां पर डाल ढाल देना है अरहां पर डालिएगा 手 लेंगा जैसे आप एक्टिवेट करना है तो आपको दोस्त वीडियो को कम्प्लीट देखना पर गाएं तो इसलिए मैं चाहता हूं कि मेरा मेरे को भी कुछ हो जाए अगर आप दोस्त वीडियो का अंत तक देखेंगे तो मेरा भी वाच्टाइम मिलेगा और तो दोस्त आप अगर आप मेरा हेल्प करना चाहिए तो आप इतना कर सकते हैं इस वीडियो को अंत तक देखेंगे पासवड़ आपको मिल लेगा और आप यहां से डाउनलोड कर लेंगे इस प्लग इन को तब टेलिगायम चैनल को जोईन कर लिजए आगे भी मैं ठीम और प्लग इन उसमें प्लगईन को इस्टोल कर लेता हूँ यह जो प्लग इन shouldn't के अंदर है और जो वायराउस्ट Free wird कर सकते हैं और टमलूड कर सकते हैं हम लोग आप सारी सिस्टक्राइंट करने हैं तो में उसको हम लोगunu पर चलते हैं है मेरे अब ढूले उबसे पाल पर सब्सक्राइब करेंगे और यहां पे बश्ट पर यहां पर क्याते पर निवी बना सकते हैं इसक्तिक लिए डोस्त अपर क्लिक करेंगे और यहां पर सबसेरा सोब पहले हैं इस तरह से बना देता हूँ दोसरा मैं इसको एड न subscriं करते हैं उसके बादहें पे आते हैं हम लोग और पे क्लिक रहेंगे और दोस्त वीडियो को अंज तक देखेंगे तो मैं आपको सारे चीज डीटेल में बता दूंगा कि दोस्त आम लोगों का जो आपको बता रहा है लेकिन आप वीडियो को अन तक देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा कि कैसे मिलता है बहुत से ऐसे लोग हैं जो की आटोमेटिक ब्लोगिंग करके के लाखों में कमा रहे हैं तो दोस्त आप भी कमा सकते होगतें हैं यहां पर यहां पर बना know एसलिए हम लोगों को new page बनाना है यहां पर नियुज कर दिते हैं और मैंने इसको publish कर दिया इसके बाद दोस्त हम अलेत नियुक्त करना हो इसको publish कर देता हूं इसके बाद दोस्त हम पेज बना लेते हैं यहां पर मैंने इस तरह से दोस्त आप जितना पेज करना हो तो आप उतना आप कर सकते हैं कबना dolci सकते हैं यदर हम आपको सरकाइब कंडोडियूरा और यहां पर यहां पर कटर्टार्स पर आएंगे हैं तो यहां पर गैघ cens can visi policy एग चीज़ को आप ऑनलाइन जड़ेट कर सकते हैं लेकिन दोस्त में आपको यहांप e osób करना है जो चीज़ है जो डिस्क्रिप्शन के तौर पर दिया गया इस आप यहां ie आपको दिक्कत नहीं हो इस जो भी हो इतना उतना काम करना है इसका और आपको इसका इस चीज को फायने कि में की जाटा के घुट है तो आपने सइड का नाम डाल देंगे की तो हम लोग TIM मेंelpon को क्या से यहाँ करेंगे और यहां पर राई के डाल देंगे यानि यहां पर नाम है से क्वाव ह्याँ करते हैं कि कहीं और भी मिल जाए इनके जो साइट का नाम है हम ने तो वारल सच किया है और कुछ लोग यहां पर देख लेते हैं कई पर नहीं है ऑपका इतना करना है और यहां पर पॉब्लिच पे क्लिक कर देना है आपका टम्षेंड कंडिशन का भी पेज आसानी सिहां पर नहीं बताता है मैं आपके साथ कर रहा हूं ताकि मैं just को शीचा रफां करेंगे और यहां वहीद कते हैं एक लिए गतल भार्व कि अपने साइट को हम रूटा चाह्क होसा इसका इस तर्य वाहां से ऑनगे और को वाया यहां से यहां से और यहां पर देंगे अपने दाल देंगे उसके बाद यहां पर दो जगे यहां पर जो टाइटल है जो नाम है वह चीजे में इसके बाद दोस्त हम जो एक पेस बनाएंगे अपना एक पेस होगा एटम्शन कंडिशन को गया वादर का और पड़ावशी पॉलिशी का तो पहले से आप पीजिए यहां से यहां पर चीजें जो पर पडॉलिशी कर दिया तो मालीचे मैं इतना पेस बनाया आप उस पेस्को बना लीजिये हमने इतना गाम कर लिया अब चलते हैं आपने वेबसाइट के होमपेज पर आएंगे तो मेरे आजए अचार आल यहां पर हम अब्रिफ्र का एक लोगो भी होना चाहिए और जो दोस्त हम किस्टमाजेशन कर रहे हैं इस सारे प्रोसेस करने के लिए दोस्त आप क्या किजिए कि सांथ में अपना PCB अपने कंप्यूटर को आप लोगिन कर लीजिए और इस वीडियो को भी प्ले करके रख लीजिए यानि ताकि आप जो चीज देखेंगे वह चीज अपने साइड पर अप्लाई कर पाएंगे अब यहां पर हम लोग क्या करना है कि सबसे पहले जो अपना सेटिंग आएगा तो यहां आप ग्लोबल पर क्लिक करेंगे यहां पर टेंपोग्राफिक आप्सन आता है यहां पर दोस्ते अपना बॉडिट होता है यहां पर जो भी आपको फॉंट रखना है आप अपने हिसाब से सकते हैं लेकिन मेरे को जो अच्छा लगता है यहां पहुत पॉप्लर फंट है फो भी आपको फॉंट वार् relevant पर कर चेंज करना है यहां से चाप कर सकते हैं मैं अभी यहां से कंटेंटर का फ। यह आपज सैब यहां से आप इसको चेंबट कर सकते हैं लाद जो करना चाहएं उसके बटन को ब्सकार बाडर आपको ऐन सब्सक्राइब फ़यां कर से कर सकते हैं यहां पर जो पेडिंग है वॉडर विध्त है चीज अप यहां से अधी हम वो ब्रेक आप ने पर डोल्य जाते हैं ती आप सुर्बल बन से यहां पर इसके हैं यह से वा chambers अब यहां पर है इसको रहने देते हैं अब यहां पर विल्डर आता है सबसे पहले आपना है इसको कस्टमाइज करेंगे इसको कस्टमाइज करने के लिए तो सबसे पहले अपना लोगो यहां पर चंजेस करना पड़ेगा यहां पर हम लोग साइड पर क्लिक करेंगे साइड कर देंगे यहां पर सिर्फ अपना लोगों से होगा उसके बाद हम चाहते हैं कि अपना रेटीना लोगों है इसको अभी हम लोग यहां पर च्वाइब लाक्वट करेंगे और यहां पर हैंसे लिए सब्सक्राइब बनाया नहीं विसको बनाया नहीं हुए ब complex Allah को हाया इस जो शके नाव बना लिएगा आपका जौ बीषिसestä मतहीं 주 PER सिक आप साइट का जो हीड़ है कि हमत्र इसको आप देखेंगे शाय मेनु को अपना मेनु है कि यहां पर हम खूल चाहिए क्लिक कर दोस्त इस पर बहुत सारे प्सक्राइब है यहां पर सीसराइब करेंगे अपने को सौ्छल बटन परख़ाए तो यहां पर अपने सर्च हो गया और दोस्त यहां पर सर्चोels का वाला इकन है इसको किस्टमाइज कर सकते हैं और एक्स्टा चीज़े ऐड़ कर सकते हैं इसके लिए दोस्त हम यहां पर सोशल वाले बटन पर यहां पर कली करेंगे यहां पर 3 चीज़े एड है Facebook, Twitter, Instagram अब यहां पर दोस्त आपको जो चीज़े अगर आप यहाँ पर करना चाहिए है तो एक करने के यहां अपर कुछ इस थर यहीं करन Mix भी किरें कि और कहुँंआ तो आप अपके सपस्थाने को बार लोड़्स, साइज ऑइकन साई घ्ठाना वराना और श्वेसिंग मैनेज से पाताएंगे लहां लेकिन जो पर िएसे बुटंड कर सकते हैं अभ्याहँ से बटन यहां से नSu टिटेल आई रेंटेले सबीने हैं तो पर बद यहां पैसले किणे हो दोस्त कजिए करना चाहिए तो आप कर सकते हैं यहां पर जखे हैंग और यहाँ पर अगर हम लोग चाहिए तो आप कर सकते हैं तो रहेंगे इसको लिप भी घटा बरा सकते हैं अभी फिलाल 80 है अगर आपको हाइड और इंक्रीज करना है तो आप कर सकते हैं तो यहां पर देखेंगे जो बैग्राउं कलर है वाइट है अगर आप यहां पर इसका चेंजस कर रहे हैं कलर यहां पर कुछ और कलर देना चाहिए आपके सबसे कोई सब्सक्राइब करना है है तो कुछ उसती हैं पर यहां सब्सक्राइब पैर क्रीकरेंगे तो कुछ इनकी और मैं आपके उटा बढ़ा सकते हैं कर सकते हैं उसके बाद दोस्त आपको यहां पर पब्लिस पर क्लिक करना है इतना चीज़ा हमने जो हेडिंग था अपना हेडिंग को हम लोग ने एक नॉर्मल हेडिंग बना दिया है और भी कुछ अलग तरीके से बनाना चाहिए तो आप बना सकते हैं यहां से कस्टमाइज कर सकते हैं मेरा मक्स्त थह आपको बताना कि यहां से यहां से हीडिंग को अपने कस्तमाइज कर सबस्दबर इसके बाद उसके बाद ब्लोग वाला सकसट आए इसके बाद यहां पे आप देखेंगे blog and archive का option आएगा इस पे हम लोग क्लिक करेंगे अब यहां पे आप देखेंगे कुछ dummy content हम यहां पे डाल रखा है क्योंकि हम लोग यहां पे जो भी customization करेंगा यहां पे हम लोग को proper way दीखेगा तो आप अपने को यहां पे container जो layout है तो इ अंदर जो है sidebar नहीं रहे तो हम लोग धाल थे he added up the ." डगेंगे यहां पे no sidebar को ही select कर करकी रखेंगे इसके बाद आप यहां पर देखेंगेningar साइडबार इसटार बेर को यहां लोग साइडबार लिया ही अब यहां पर दोस्ट आप देखेंगे तो यहां फीर 있다 image ह कि हम लोग कुछ setting करना पड़ेगा इससे पर इसको हम publish कर जाते हैं और अपनी वेब्साइट के dashboard पर आते हैं dashboard पर आने बाद दोस्त हम लोग यहाँ पर अश्टरा पर आएंगे और यहाँ पर dashboard पर क्लिक कर देंगे हम लोग ने एक plugin इस्टॉल किया था astra pro addon तो इसका feature यहाँ पर इनेवल करना पड़ेगा यहाँ पर दोस्त आएंगे तो दोस्त अब देखेंगे यहाँ पर astra pro modus जो है यहाँ पर हम लोग कुछ इनेवल करेंगे यहाँ पर आपको जो जो required है आप इसको इनेवल कर लेदे यहाँ पर ब्लोग फ्रो को इनेबल कर लेंगे, यहां पर साइड लियाउट को इनेबल कर लेंगे, साइड विल्डर अगर आप चाहते हैं तो आप इनेबल कर लेंगे, यहां पर नविगेसर को इनेबल कर लेंगे, पे जेटर को भी इनेबल कर लेंगे, इसके बाद यहां पर अपने को आके यहां पर refresh पे click कर देना है, यहां पर हम लोग जैसे ही refresh करेंगे तो यहां पर post content के नीचे जो option है न ओध यहां पर show होने लगेगा, अब यहां पर हमने इसको refresh कर दिया, खिर से यहां पर blog वाले section पे click करेंगे और यहां पर blog and archive पे click करेंगे, और यहां पर नीचे में अब यहां पर आने लगाए, अब आप दोस्त यहां पर देखेंगे कि grid layout है और यहां पर blog layout है, तो दोस्त blog layout वाला में जो option है इसी को हम लोग first वाले को ही राने देंगे, इसके बाद यहां पर देखेंगे grid layout के अंदर एक layout है, तो हम यहां पर चाहेंगे कि 3 layout हो जाए, अब देखेंगे यहां पर थोड़ा सा अच्छा दिखने लगा, अब यहां पर मैंसुरी layout है, तो अगर आप इसको enable करेंगे, तो कुछ अलग different type से यहां पर कुछ दिखना शुरू हो जाएगा, अभी हमने यहां पर enable किया, अब देखेंगे कि यहां पर इसका जो look है, यहां पर जो date है, वो भी date यहां पर box के अंदर दिखने लगे, तो यहां पर वो भी दिखने लगेगा, enable date box पर click करने के बाद दोस्त आप यहां पर जो date है, किस date को post publish हुआ है, यहां पर date भी दिखने लगा, अगर आप चाहते हैं कि अपने date नहीं सो कराना, तो आप इसको enable off कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं तो इसको enable कर सकते हैं, इसके बाद दोस्त आप नीचे में देखेंगे कि यहां पर remove feature image का जो padding है इसको आप remove कर सकते हैं, लेकिन रिमूब करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अगर आप इसको circle में दिखाना चाहते हैं, तो आप circle में भी जो width है, आप यहां पर custom कर सकते हैं, अगर आप custom इसका size दर जाएं तो custom कर सकते हैं, by default यहां पर default ही रहने दीजिए, उसके बाद यहां पर post structure आजाता है, जो कि यह आप पहले ही देख चुके है, feature image और meta blog, title and blog meta, तो इसको आप रहने दीजिए, उसके बाद आप यहां पर meta word यहां पर, मैंने 100 कराना, अगर मैं चाहूं, तो यहां पर 4 word 100 करा सकते हैं, जैसे कि कुछ इस तरह से दिखेगा, तो आप यहां पर 9-10 word कर दीजिए, ज्यादे नहीं रखिए आप, ओके दोस्त, इसके बाद दोस्त, आप देखें, read more का यहां पर जो button आ रहा है, इसके अ कोई एक size दे सकते हैं, उसी size में यहां पर दीखेगा, तो हम चाहते हैं कि हम लोग का size हो, तो आप यहां पर दे सकते हैं, हम यहां पर width 400 कर देते हैं, और height 300 कर देते हैं, तो यहां पर इसी size में अपना जो feature image है, इसी size के अंदर दीखेगा, तो हम लोग ने एक fix size इसको दे दिया है feature image का इसके बाद तो देखेंगे कि हैं पे post पे nation का अफसन आ रहे हैं तो अगर आप इसको यहां पर देरा चाहितर तो कर सकते हैं और यहां पे थोरा सा और नहीं चाहिएका तो पोस्ट का filter का डारा तो यहां पर फिल्टर भी लगा सकते हैं उसके बाद दोस्ता आप इसका बटन का color भी चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर आएगा तो आप उपर में आएगा तो यहाँ पर design का अफसर आता है, और यहाँ पर content का color आता है, यहाँ पर post title का font है, जो भी sizes को काम जादे कर सकते हैं, उसके बाद यहाँ पर देखेंगे के outside, inside अगर आपको देना है तो आप यहाँ पर दे सकते हैं, अब इसके बाद आप इसको publish कर दीजिए, यहाँ से back आईए, और इसके बाद यहाँ पर single post आता है, इसके बाद single post पर आनेक बाद दोस्ति हाँ पर normal पर आ जाईए, उसके बाद दोस्त आपको थोड़ा से नीचान आए, यहाँ पर right side bar या left side bar अगर आप दिखाना चाहते हैं, उसके बाद आपको थोड़ा से नीचान आए, उसके बाद यहाँ पर box का option पर click कर देना है, side bar ज आप दिखाना चाहते हैं, disable post navigation आगर करना चाहते हैं, आप अटो लोड previous post तो यहाँ पर इसको इनेबल कर दीजे ताकि जो भी post हो तो अगर यहाँ पर auto में load हो जाए previous post, उसके बाद दोस्ति नीचे माईएगा तो यहाँ पर social sharing का option आएगा तो इसको इनेबल कर दीजे ताक आप WhatsApp को यहाँ पर इस तरह से एड़ कर सकते हैं, इसके बाद नीचे में देखेंगे तो enable level का option आएगा तो इसको इनेबल करने को उज़रत नहीं है, यहाँ पर icon position आप set कर सकते हैं, आप जैसे कि दोस्त आप देख सकते हैं, below post, left, right, यहाँ पर जहाँ भी जहाँ भी आप तो आप करा सकते हैं, उसके बाद RT यहाँ पर related post आजाता है, जो कि आपको इसके enable कर देना है, और related post में कितना post हमाले छे कर जाते हैं, टीन के column में हम दिखाना चाते है, और यहाँ पर post query आप कि तरह से आप पर post आख कर सकते हैं, तो यहाँ पर setting कर सकते हैं, और उसके अपने जो से लेंट है तो इस तरह से लेंग़ को चेंज कर पाएंगे। इसके बाद डिजाइन पर आप आएंगे जहां पे बेक्राउंड को सेड़् करना तो आप यहां से कर सकते हैं। ओके दोस्त आपको इतना करने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पर footer बार का जो footer option आपको दिखेगा यहाँ पर हम लोगों ने माली जे header कर दिया और यहाँ पर blog section जो है उसको भी हम लोगों ने customize कर लिया और यहाँ पर नीचे माईएगा तो आपको एक header का option मिलेगा इस footer वाले section पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आना है आप आपको आपको प्लास वाल आइकन पर क्लिक कीजी आपको जो भी चीज़े एड करना है आपको आपको आप यहाँ से एड कर सकते हैं तो आप दे सकते हैं इसके बेग्राउंड का color आप यहाँ से सेट कर सकते हैं आप इसका लेयाउट इस तरह सेट कर सकते हैं यहाँ पर डिजाइन पर आएंगे और यहाँ पर बोडर कलर बैग्राउंड कलर आप जो भी आपको यहाँ पर देना चाहें आप कुछ इस तरह से बैग्राउंड कलर भी आप यहाँ पर दे सकते हैं और इसके कि यहां पर आने अब यहां से बाहर निकल लिए यह पर हूं पर आएंगे तो दोस्ट आप देखेंगे कि आपके ओमपेज का जो लूख है कुछ इस तरह से हो चुक है तो यहां पर जो भी डिज़ाइन है आप झूच से हाँ पे चेंज़़्स कर पाएंगे बगती असान तर लेट पोश्ट है हम पर सो हो गया और यहां पर फिर छी तरह से circuit से से चिज़े रहें अबया है अब यह जो sidebar है, आप sidebar का भी setup कर सकते हैं, आपको क्या करना है, कि यहाँ पर customize पर ही आपको sidebar का setup कर लेंगे, आप दोस्त आप sidebar में जो भी चीज़े रखना हो, तो दोस्त आप sidebar पर click कर दीजिए, और यहाँ पर आप इसका layout पहले set कर लीजिए, जो भी आपको layout देना है तो यहाँ पर default है, तो आप right sidebar कर लीजिए, उसके बाद दोस्त यहाँ पर enable अगर आप sticky sidebar रखना चाहते हैं, तो sticky भी कर सकते हैं, और यहाँ पर आप इसको publish कर दीजिए, अगर sticky रखना नहीं चाहते हैं, तो यहाँ पर design के अंदर आएंगे, तो आप यहाँ पर background to the color, content क सकते हैं, उसके बाद दोस्त आप यहाँ पर visits पर आएंगे, तो यहाँ पर visits का option मिलेगा, और यहाँ पर main sidebar पर आपको click कर देना है, तो हम लोगों का main sidebar यही है, और यहाँ पर go it पर click कर दीजिए, और यहाँ पर आप देखेंगे कि top में search bar आ रहे हैं, उसके बाद comment को यहाँ से हटाना, तो आप यहाँ से इसको delete कर सकते हैं, कुछ इस तरह से, यहाँ पर delete कर दीजिए, और यहाँ पर आपका comments आ रहा है, तो इसके वारा section को भी आप यहाँ से हटाना चाहते हैं, उसको हटा सकते हैं, जो भी चीज़ा आप यहाँ पर add करना चाहते हैं, आ यहां से अइड कर लिए अगर माल लिए कुछ और चीज आप डालना चाहते हैं तो आप आजे कि यहां पर बहुत सारे आपको ब्लॉक्स मिल जाएंगे जिस भी ब्लॉक को आप करके यहान पर कुछ चीज़्य डालना चाथे तो डाल सकते हैं पर के चछ आप सब्सक्राइब जो भी रेस्ट और चाहते हैं और ऑप यहाने ऊटेल सब्सक्राइब और सटाइब करा दे जाए, इस तरह से, यहां जहाँ पे इसका सेट अपकरुर सकते हैं इसके बाद यहां पर पहले किरीए कर दीजिए और यहां से कट करे बाहर हम लोग इसको कट करले जबत करना है यहां से कट करना पनी प्लगिन स्ट्रॉड करने अटर में हमने सुझ में दोस्तों आपको बोला था Auto News के बारे में तो उसके लिए दोस्त हम लोगों को एक plugin इस्टोल करना पड़ेगा जिस plugin का नाम है WordPress Automatic तो अगर हम देखते हैं कि यहां पर इस्टोल हम लोग ने किया है कि नहीं किया है आपको Google पर सर्च कर लेना है theme raja.com और यहां पर आके आप सर्च कर लेंगे WordPress Automatic Plugin तो आप यहां पर सर्च कर लेना उसके बाद दोस्त आपको यह plugin मिल जाएगा जो कि 99 रुपय में आपको यह plugin मिल जाता है तो आप इस plugin को बाई कर लिजिए यहां से बाई करने के बाद आप इस plugin को डाउनलोड कर लिजिए यहां तो दोस्त अगर आपको ज्याद है अगर plugin दो थीम की जरुरत पर्दी रहती है तो दोस्त आप इसका membership ले सकते है से लेठर वर्जन अधे लेकिन फिलाल मैंने मेरे और यहां पर चाहिए तो आपको आपडेट से बाई कर सकते हैं और और च्पेशिए उरट बॉकल यहां से दाउल्ड करते हैं ओकर gpa से मिलता है और जो अगर उरिजिनल लाइसेंस्ट में इसको वाई करेंगे code canyon से तो हम से automatic आपको update मिलता रहेगा आपको यहां पर इस plugin को हमने activate कर दिया है अब अपने को यहां पर एक wordpress automatic का option मिल जाएगा यहां पर automatic का आप देखेंगे यह plugin इस्टोल करने के बाद option मिलता है तो यहां पर हम लोग आएंगे और all campaign पर click कर देंगे तो यहां पर हम लोगों कोई campaign नहीं होगा तो यहां पर हम लोगों का new campaign create करना होगा यहां पर इसके settings में कुछ खास नहीं है तो दोस्तों हमने settings के बारे में नहीं बताया यहां पर new campaign पर click कर दीजिए अब यहां पर add new campaign पर जैसे ही click करेंगे तो यहां पर आपको एक campaign create करना पड़ेगा category wise आप जिस भी category का यहां पर post show करना चाहते हैं माली जैगा अगर 4-5 category का post show करना तो 4-5 यहां पर campaign run करना यहां पर यहां पर देखेंगे बहुत सारे कटेगरी से अलग अलग category wise यहां पर news show रहे हैं तो आप भी चाहते हैं कि आप अपने website पर माल लीजिए कि किस category का post show करना तो आप cricket पर click किजिए और यहां पर cricket पर click करने कवाद यहां पर sports के अंदर यहां पर यहां पर इस category को copy क करने के बाड़ दोस्त यहां पर हम title में डाल देता है sports का जो भी है यहां पर मैंने डाल दिया है यहां पर title हम लोग sports कुछ इस तरह से डाल देते हैं इसके बाद दोस्त हम लोग क्या करना है कि हां पर campaign type है हम लोग feed कंको कर देंगे इसके आप देखेंगे कि हम पर maximum number of पोस्ट इस campaign के अंदर आप कितना पोस्ट करना चाहते हैं तो आप कितना पोस्ट कर देंगा उतना पोस्ट आने के बाद ही एक campaign बंद होगा अब यहां पे आपको फीड का URL डानना है जो कि हम आपको बता जते हैं कैसे डालना है अब यहां पर इधर pengete रख सकते हैं पर hour रख सकते हैं तो यहां पर Minute रखेंगे न पर तक पर-tक 6 minutes पर 10-6 minutes पर आपके इनके website पर जाके च्येक करता रहेगा कि यहां पर कोई अगर इस category के अंदर कोई पूश्ट ऑया होगा तो उसको अपडेट कर देंगा अगर आप चाहते हैं कि 60 हुंटे के बाद दिखाे तो इस मैं आप नीचे में तह manten नहीं करना है नहीं हम मृत बहुत सारी आपको अप्सेंज मिल लैता है तो इसमें आप मैंने इनेबल कर दिया इसको और इसके बाद डोस्त हम यहाँ पर हैं इनेबल कर लेंगे इसके बार थो Grow यह website पर डेटा चाहिए, माल लिजिए कि अगर हम लोग अभी इसको setup करते हैं, तो अभी से ही अपने website पर data आएगा, अगर आप चाहते हैं, backdate का कोई data लेना चाहते हैं, तो आप बैक टाइटल आप देना चाहते है तो ऑरेजनल टाइटल आने दीजे उसके बाद दोस्त आप यहां पे इस चीज को नीचे वाला चीज को अठा दीजिए यहां पर देखेंगे कि जो पोस्ट टाइप है यहां पे अगर आप changes कुई चाहते हैं तो आप कर सकते हैं यहां पे post पे ही रहना देंगे क्योंक suchen are parallel को डेने कर आहां करते हैं यहां प Rhospies by box yeah application phone find the stream स्कृआइ अप उसे पाब्लिस मेंवली करें तो आप उसको एडिट करें करें और उसमेंbahn läuft करें करेंगे किजिए ताकि उससे क्या होगा कि जो भी content होगा original content हो जाएगा थोड़ा फोग changes कर लेंगे तो और changes करने से होगा कि आपका content थोड़ा Google में ज्यादे rank होने का chance बढ़ जाता है ऐसे भी rank होता है पर क्या होता है कि बहुत ही कम rank होता है अगर आप post को थोड़ा बहुत edit कर देंगे तो आपका post थोड़ा सा unique हो जाता है और rank होने का possibility जादे बढ़ जाता है अब यह वाला चीज जो है आपके उपर depend करता है कि आप publish रखते हैं पैंडिंग रखते हैं या draft में रखते हैं तो हम यहाँ पर फिलाल तो publish कर देते हैं उसके बाद दोस्त आप नीचे और यहां पर देखेंगे category tags तो आप किस category के अंदर इस post को शू कराना चाहाहते हैं तो हमने यहाँ पर exports का तो कोई category बनाया नहीं है तो को क्या करना है कि अपने website के अंदर यहां पर आईएगा तो यहाँ पर category आपको बनाना होगा एक exports का तो आप बना लेंगे तो यह तो कि हमें यहां पर feed e-varrl नहीं चीह बाद चीह वाहते हैं लिफ यहां पेत केमपेंन को करेंगा नीचे में और यहां पहें टारी को का उप्सेट करें गया है जितक बते लिफ юह लोगों सब्सक्राइण को स्बीड करेंगे उसके अब हीजह बनाए जोसे हैं चोहाँ पर मिलता है तो अगर आप चाहते है तो इसको सिह करने के लिए अगर कृस cukri remember हो अपर इसके अडऻ गरेगा है कि यहां पर यॉचरीया के लिए विख fedha करना है वह हिंदी मुठारें यहां पे हम चाहते हैं कि English या जो भी आपि language में चाहते हैं उस language में आप कर दिजिए और फिर से इसको Hindi में कर दिजिए तो यहां पर हम लोग नहीं कर दिजिए से क्या होग है कि थोगा सापका content जो होता है थोगा सा हो जाता है क्या होता है कि दूसरे भासा में कंपर्ट होता है फिर उस भासा से आपका हिंदी में कंपर्ट होगा अब यहां पे आपका जो भी पोस्ट होगा यहां पर इंपोर्ट होना शुरू हो जाएगा तो यहां पर इस पोस्ट को हम लोग ओपन करके देखते हैं और किस से अपना पौइंड आया है तो दोस्थ-वि देखेंगे है यहां पर पोस्थ आ चुका है कुछ इस तरह से आ पोस्थ आ चुका है तो दोस्त आप ही इस तरह से अपने उपसाइट पे आट आपो नियुज शेटप कर सकते हैं यहाँ पर अटोनियु शेटप कर लिजिए उसके बात आपको जितना कैमपेंड बनाना हो आप क्या कीजिए कि यह कैमपेंड आपका बन गया और यहाँ पर all पर दोस्त आप इस तरह से जो भी केमपेंड आपको यहाप पर क्रिएट करना होगा इस तरह सकते हैं तो यानि आप इस तरह से आटो निउस का जो भी वेबसाइट है कुछ इस तरह से बना सकते अपने लिए तो दोस्त अगर इसमें कुछ चीजे बागी रह गया है तो दोस्त आप कमेंट जरूर कीजेगा वह चीज हम लेके जरूर आएंगे उस तरह का वीडियो जरूर बनाएंगे हम तो दोस्त अगर आपको वीडियो पसंद आप लॉप कर दीजे में चैनल को चैनल और ये यृड्स आप चैनल को